हाय फ्रेंड्स, मैं पूजा, देसी फूड रॉकर्स में आपका स्वागत है।
आज हम बनाएंगे बेबी कॉर्न आलू Tawa sabzi. इसे बनाना सिंपल है फ्रेंड्स, आइए इसे बना के तैयार करते हैं। हम दोनों को अलग-अलग पकाएंगे। तो सबसे पहले मैंने आलू ले लिए तीन बड़े लंबे साइज़ में कटे हुए, थोड़े से काजू की टुकड़ी और बेबी कॉर्न, थोड़ी सी किशमिश, एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ, तीन टमाटर पीसे हुए मीडियम साइज़ के, एक हरी मिर्च। तो सबसे पहले कढ़ाई को गरम करते हैं और ग्रेवी बना के तैयार करते हैं। आलू और बेबी कॉर्न हम बाद में पकाएंगे। तो पहले ग्रेवी बना लेते हैं। थोड़ा सा ऑयल डाली हूँ, उसमें थोड़ा सा जीरा डाली हूँ, थोड़ा सा काजू ऐड करेंगे। ऑयल जो है मैंने तीन से चार चम्मच छोटे यूज़ की हूँ। काजू को हल्का सा लाल होने देते हैं फ्रेंड्स, थोड़ा सा लाल हो जाए फिर हम इसमें आगे ऑनियन डालेंगे, एक बड़ा बारीक कट किया हुआ। तो देखिए आलू ला काजू लाल हो गए। ऑनियन को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक, सुनहरा होने तक। देखिए इसे इस तरह से आप भून लीजिए। हम ग्रेवी बना के तैयार कर रहे हैं तो मसाला भी ग्रेवी के हिसाब से डालेंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच धनिया। इतने मसालों को हमको अच्छे से भून लेना है प्याज में। देखिए आप इसे अच्छे से भून लीजिए प्याज में ताकि लाल मिर्च का कलर बहुत अच्छा आए। तो मैं यहाँ ग्रेवी बना रही हूँ तो मसाले मैंने सिर्फ ग्रेवी के हिसाब से ऐड किए हैं। आलू में और बेबी कॉर्न में हम मसाले बाद में डालेंगे। तो ये ग्रेवी के मसाले भून लिए मैंने। अब इसमें तीन टमाटर पीसे हुए ऐड करेंगे। देखिए आप इस तरह से पीसे हुए टमाटर इसमें ऐड कीजिए और टमाटर को भी मसालों में अच्छे से भून लेते हैं ताकि ग्रेवी बहुत अच्छी बने और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आए। ग्रेवी को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए ग्रेवी बिल्कुल पक रही है। थोड़ी सी किशमिश अब मैं इसमें डाल देती हूँ अभी, ताकि सब्जी में बहुत मिठास आ जाए। बहुत स्वादिष्ट लगेगी खाने में। Tawa sabzi है, इसमें अगर आपको बेबी कॉर्न पसंद है तो वो आप लेकर खा सकते हैं, आलू पसंद है तो वो हम लेकर खा सकते हैं ग्रेवी डालकर। इसलिए हम ग्रेवी को अलग से पका रहे हैं क्योंकि ये Tawa sabzi है, थोड़ी डिफरेंट है, बहुत टेस्टी होती है खाने में। तो अब थोड़ा सा मैं इसमें दूध डालूंगी ग्रेवी में, आधा बाउल।
दूध को भी, मिल्क को हम ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। दूध से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है ग्रेवी का, ग्रेवी अच्छी लगती है। देखेंगे थोड़ा थोड़ा तेल छोड़ रही है ग्रेवी, तो इसमें हाफ टी स्पून चाट मसाला डालूंगी। चाट मसाले से भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ग्रेवी को हम अच्छे से हिलाकर भून लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं। आधा बाउल पानी डालूंगी फ्रेंड्स मैं इसमें। देखिए पानी को भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ढक्कन लगाकर हम इसे साइड में पकने देते हैं। देखिए अब हम आलू और बेबी कॉर्न को पका के तैयार करेंगे। Tawa sabzi है तो थोड़ा सा तेल डालूंगी, दो से तीन छोटे चम्मच टीस्पून, जिससे हम खाना खाते हैं वही। तो सबसे पहले जीरा डाल के चेक करते हैं फ्रेंड्स तेल गर्म हुआ है कि नहीं। देखिए अब मैं इसमें हरी मिर्च ऐड करूंगी। हरी मिर्च मैंने ग्रेवी में यूज़ नहीं की है, इसलिए मैं तवे में यूज़ कर रही हूँ, आलू में और बेबी कॉर्न में। तो आलू डालेंगे लंबे साइज़ में कटे हुए, Tawa sabzi है तो आलू को भी अच्छे से हमको फ्राई करना है। इसको हमें पानी नहीं डालना है, इसको हम भाप में पकाएंगे। तो आलू को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, फ्राई कर लेते हैं। आप अच्छे से फ्राई कर लीजिए। साइड में हमको ग्रेवी में भी ध्यान देना है, ढक्कन हटाकर ग्रेवी को भी चलाते रहना है। ग्रेवी चिपकेगी नहीं क्योंकि उसमें मैंने आधा बाउल पानी और आधा बाउल दूध डाला है, तो ग्रेवी को ज़्यादा पतला और मोटा भी नहीं रखना है। तो इसमें आलू के हिसाब से नमक डालेंगे, हाफ टी स्पून, एक चौथाई चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च, थोड़ा सा चाट मसाला इसमें मैं ऐड करूँगी। सिर्फ आलू के हिसाब से ही नमक डालेंगे फ्रेंड्स, ग्रेवी में नमक डाला हुआ है। तो इसमें ग्रेवी के मसाले अलग और आलू के मसाले अलग हैं। तो आलू को थोड़ा साइड कर देते हैं। अब इसमें बेबी कॉर्न डालेंगे। तो बेबी कॉर्न में भी हमको मसाला करना पड़ेगा। देखिए बेबी कॉर्न में मसाले डालते हैं, फिर हम मिक्स करके थोड़ा सा साइड करके, थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी वन पिंच, आधा चम्मच लाल मिर्च, थोड़ा सा चाट मसाला। मेरी लाल मिर्च तर, चरखी नहीं है फ्रेंड्स, इसलिए मैंने आधा चम्मच यूज़ किया। अगर आपकी तीखी हो तो आप थोड़ी सी कम डालें। नमक स्वाद अनुसार। इस तरह से हम Tawa sabzi बना के बिल्कुल तैयार करेंगे। देखिए ढक्कन लगा दीजिए, इसे पाँच से छः मिनट होने देंगे। थोड़ा सा चेक करते रहें आप ढक्कन हटा के बीच में, और साइड में आप देखेंगे ग्रेवी बन के बिल्कुल तैयार है फ्रेंड्स। उधर भी हमको ध्यान रखना है कि ग्रेवी पक रही है। तो ग्रेवी पूरा तेल छोड़ चुकी है। देखिए मोटी भी नहीं है और पतली भी नहीं है, हमें मीडियम साइज की ग्रेवी बनानी है क्योंकि हमें इसे इसमें ऊपर से डालकर फिर खाना है।
और आप ढक्कन हटाकर देखिए, आलू और बेबी कॉर्न भी बनकर बिल्कुल तैयार हो रहे हैं। ग्रेवी तो बन के तैयार हो चुकी है, ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है और मीडियम है ग्रेवी, पतली मोटी दोनों नहीं है। और इधर बेबी कॉर्न और आलू पक्के भी बिल्कुल तैयार है। थोड़ा सा आप मक्खन डालें आलू और बेबी कॉर्न में, बटर डालें तो उससे उसका टेस्ट अच्छा आएगा। हमें स्टीम करना है बेबी और आलू को, बेबी कॉर्न और आलू को। देखिए बनकर बिल्कुल तैयार है फ्रेंड्स। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. New channel है, सपोर्ट करें। इसके पहले आप मिक्स वेजिटेबल Tawa sabzi भी मेरे चैनल में देख सकते हैं। Thank you.